तो आप सभी का स्वागत है आज के एक नए वीडियो में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में लोग देखने वाले हैं class six Hindi chapter number तेरह, दादा दादी के साथ इस पाठ का question answer. तो चैनल पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। चलिए हम लोग फटाफट से question answer देखते हैं। क्वेश्चन नंबर हमारा वन है, सभी लोग घर की सफ़ाई क्यों कर रहे थे? तो हम लोग आंसर फटाफट से देखते हैं। आंसर है हमारा, क्योंकि घर में कुछ खास मेहमान आने वाले थे। इन मेहमानों की खासियत यह थी कि वे थे तो अपने रिश्तेदार पर इनका आगमन इंग्लैंड से होने वाला था और घर के लोगों को ऐसा लग रहा था कि इंग्लैंड से आ रहे मेहमानों को कहीं हमारे घर की गंदगी अच्छी ना लगे, उनके सामने हमारी हंसाई ना हो जाए, अतः सभी मिलकर घर की सफ़ाई, घर का कोना कोना साफ़ सफ़ाई कर रहे थे। क्वेश्चन नंबर टू है हमारा, पद्मिनी और राहुल को पिंकी व विक्की की कौन सी बात खटकती थी? तो आंसर है, पद्मिनी और राहुल को यह बात खटकती थी कि अपनी भाषा में ना बोलकर ना जाने वे क्यों सदा अंग्रेज़ी में ही बोलते हैं। यद्यपि वे यानी पिंकी विक्की इस बात को अच्छी तरह जानते थे कि राहुल और पद्मिनी अंग्रेज़ी के साथ हिंदी भी अच्छी तरह समझते और बोलते हैं। इन्होंने तो सोचा था कि भारत आकर उनकी हिंदी का ज्ञान निखर हो जाएगा, लेकिन पिंकी जो और विक्की जो था वह हमेशा सदा इंग्लिश ही थोड़ी थोड़ी बीच बीच में बोल देता था। क्वेश्चन नंबर थ्री है हमारा, पद्मिनी की उत्सुकता उत्सुकता का क्या कारण था? उत्तर है हमारा, पद्मिनी दादा दादी के पास रस्सी से बुनी चारपाई पर बैठी थी। दादी ने उसको अपने से बिल्कुल सटा लिया था और उसके रेशमी बालों को सहला रही थी। बाहर काली रातों में छाए मेढकों का डराना सुनाई दे रहा था। आकाश में तारे छिटक रहे थे। पद्मिनी को ऐसा लग रहा था वह किसी बीते हुए अतीत अतीत में वापस आ गई है। यह था डैड का देश और इस देश का जीवन और प्राचीन सभ्यता। यही हमारा उत्तर है। क्वेश्चन नंबर चार है हमारा, किसने कहा, किससे कहा और क्यों कहा? ठीक है, क में है, अच्छा किया जो इन्हें हिंदी सिखाई। उत्तर है, राहुल और पद्मिनी के आगमन पर सभी नाते रिश्तेदार संबंधी उससे मिलने आ गए। दिन भर लोगों का घर में आना जाना लगा रहा। रिश्ते के भाई बहन, चाचा चाची, दादा दादी, फू बुआ फूफा के आने के घर से भरा रहा। बच्चों को देखकर यह सभी अपनी अपनी टिप टिप्पणी देने लगे। ख में है, ओहो I am so sorry, किसने कहा? तो आंसर है, पद्मिनी और राहुल के संग घर के लोगों का दिन बीत गया। शाम हो गया, आज फिर बिजली गुल हो गई। इस स्थिति में निपटने के लिए पिंकी ने सफ़ाई देते हुए कहा। पिंकी ने कहा, ओहो I am so sorry, तुम सोचोगे कैसे कंट्री है इंडिया। ग में है, अपनी भाषा जानते हुए भी न जाने क्यों वे सदा अंग्रेजी में ही बोलते हैं। उत्तर है, ये विचार है पद्मिनी के, वह सोचने लगी कि अपनी भाषा जानते हुए वे न जाने क्यों अंग्रेजी में बोलते हैं। उन्हें मालूम था कि राहुल और पद्मिनी दोनों भाषा भली भांति जानते हैं। गौ में है, अच्छा यही है तुम्हारी बेटी। तो ये शब्द बुआ फूफा ने पद्मिनी से पहली मुलाकात पर कहे। ठीक है, गौ में है, लगती है बेटी माँ जैसी है, वह नीली आँखों और काले काले बाल बड़ी सुंदर निकली है। ये वाक्य भी घर के आए रिश्तेदारों में से किसी ने है, किसी ने है डैड। ये शब्द सुनकर फूले ना समाते हैं। उन्हें अपने इन भतीजे और भतीजी पर गर्व होता जाता है। अगला देखते हैं हम लोग। अब है हमारा इस पाठ में किसकी भूमिका आपको सबसे अच्छी लगी और क्यों लगी? तो उत्तर है हमारा दस पूरी कथा में सबसे अच्छी भूमिका दादी की लगी। दादी ने विदेश से आए बच्चों को अपनी प्राचीन सभ्यता का एहसास कराया, जो पद्मिनी और राहुल के भारत आने का उद्देश्य था। दादी की मधुर प्यार प्यार भरा समय पे पाकर दोनों बच्चे अत्यंत आह्लादित हो गए। पाठ से आगे का क्वेश्चन नंबर टू है हमारा, क्या आपको लगता है कि यह कहानी अधूरी है और क्यों है अधूरी, ये भी बताना है। तो उत्तर है हमारा, इस कहानी का अंत अचानक होता है। ऐसा लगता है खंडहर देखने जाने की बात पर कहानी का अंत हो जाता है। खंडहर का की यात्रा का विवरण आने से कहानी को एक परिपक्वता मिलती है। कहानी के विकास को एक अंतिम पड़ाव तक पहुँचाया जा सकता है, जो कहानीकार ने नहीं किया। शायद वो वे पाठकों को आगे की घटना को जानने के लिए उनकी कल्पनाशीलता को उभारने उभारना चाहते थे। क्वेश्चन नंबर थ्री है हमारा, सोचिए इस कहानी के अंत में अगले दिन क्या हुआ होगा। तो उत्तर है हमारा, क्या कल्पनाशीलता की कड़ी को जोड़ते हुए यह समझा जा सकता है कि दोनों बच्चे अगले दिन खंडहर की यात्रा पर गए होंगे। वहाँ इन्होंने खंडहर के चित्र उतारे होंगे, जिसे यादगार के रूप में इंग्लैंड में ले जाएँगे। कुछ नए पक्षी राहुल ने देखे होंगे और उनकी बोली, उनके कार्यकलाप को आत्मसात किया होगा, जिसे वे अपने डायरी में नोट करेंगे ताकि वे गहराई से अध्ययन कर सकें। क्वेश्चन नंबर चार है हमारा, अगर ऐसा हो कि आपके यहाँ कोई संबंधी आए तो आप क्या करेंगे? तो उत्तर है हमारा, इस प्रश्न को अलग अलग परिवार और व्यक्ति का व्यक्तिगत मामला होगा। फिर इस बात का पर निर्भर होगा कि आने वाले मेहमान की श्रेणी क्या है।
उत्तर है हमारा, अगर मेहमान या संबंधी अत्यंत करीबी है, है तो घर के परिवार के सदस्यों की तरह सम्मान और आदर का अधिकार होगा। औपचारिक संबंध स्वागत औपचारिक ढंग से किया जाएगा। स्वागत बातचीत, नाश्ता, चाय आदि से फिर दरवाजे पर तक उसके गर्मजोशी के साथ विदाई कराई जाएगी। अगला है हमारा व्याकरण। निम्न शब्दों को शुद्ध रूप लिखना है, शुद्ध करके लिखना है। तो चलिए हम लोग शुद्ध करके देखते हैं। दोस्तों शुद्ध करके यहाँ पर है प्राचीन, पुराना, शुद्ध हिंदी पुराना, विदेशी, देश का बाहर का, खंडहर, टूटे घरों, महलों, भग्नावशेष, टूटे हुए स्थल, अजायब घर, ये शुद्ध करके यहाँ पर लिखा गया है। ठीक है, अगला देखते हैं हम लोग। दोस्तों यहाँ पर एक वचन दिया है और उसको बहुवचन में बनाना है। अतिथि, अतिथियाँ, आँख, आंखें, गाड़ी, गाड़ियाँ, मेढक, मेढकों, कहानी, कहानियाँ, संबंधी, संबंधियों, खंडहर, खंडहरों, दीवार, दीवारों। इस प्रकार आप बहुवचन लिखेंगे। दोस्तों अब है हमारा इन वाक्यों में सर्वनाम शब्द को रेखांकित कीजिए। रेखांकित करना है सर्वनाम शब्द कौन है? अच्छा यही है तुम्हारी बेटी, तो यही यही होगा सर्वनाम। वह सर्वनाम वह उसकी मदद करने लगेगा। वह है सर्वनाम जो ढूंढे उसे मिले, उसे है सर्वनाम। मैं अवश्य देखना चाहूँगी उन खंडहरों को। मैं है और उन उन और जो है ये भी है, उसकी भी है, ये सभी सर्वनाम है। ठीक है तो दोस्तों इसी प्रकार हमारा यह पाठ का question answer पूरा होता है। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। फिर मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।